Hello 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 hello, हाँ जी, हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का ashish singh lectures की इस लेटेस्ट लाइव स्ट्रीम में। तो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ही बेहतरीन होंगे और asl के साथ आपकी पढ़ाई शानदार चल रही होगी। तो सभी का आज की इस कक्षा में हार्दिक अभिनंदन और स्वागत। एक बार जल्दी से बता दो, ऑडियो वीडियो सब कुछ परफेक्ट है क्या, so that we can start today's wonderful सा सेशन। कैसे हैं आप सभी लोग? आज फाइनली हमारा एक नया चैप्टर शुरू होने जा रहा है, तो सभी को बधाई पहली बात तो। और नया चैप्टर, नई शुरुआत, एक नई अपॉर्चुनिटी कि भाई अगर गलती से हमसे कोई भूल चूक हो गई हो तो उस भूल चूक को माफ़ करने का समय मिल जाता है, हमें ऑप्शन मिलता है भाई। इस चीज़ का ऑप्शन मिलता है सर, हमें ऑप्शन मिलता है खुद की गलतियों को सुधारने का। हमें ऑप्शन मिलता है कि हम एक बहुत बड़ा काम कर सकें, हम खुद को एक नए चैप्टर के साथ लाइव लेकर के आ सकें। तो ये काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी होती है, है ना। तो सबसे पहले तो इस वीडियो को अभी के अभी लाइक कर देंगे, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि यूट्यूब आपको सारे के सारे नोटिफिकेशन भेजे। उसके लिए बेल आइकन को भी ऑल पे क्लिक कर लेंगे। कमेंट सेक्शन में सभी बच्चों से गुजारिश है कि जो अपना हैशटैग है, हैशटैग जिद कर, जल्दी से इस हैशटैग को कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, बिकॉज यही हमें याद दिलाता है कि हम एक जिद के साथ चल रहे हैं। जिद है 2024 में एक शानदार नंबर लाने के, 100 में से 100। दूसरा जिद है कि हम लोग मेहनत भी करेंगे और सेलेक्ट होंगे जेई NEET में भी, और उसके लिए आशा फास्ट्रैक में ताबड़तोड़ मेहनत जो है वो आपके साथ की जा रही है जेई NEET वाले चैनल के ऊपर। ठीक है, तो शुरू करें। सबसे पहली बात सर, क्या पढ़ाओगे आप इस चैप्टर में, ये तो बता दो। बताते हैं। उससे भी इंपॉर्टेंट एक चीज़, आपने अभी तक अगर व्हाट्सएप ग्रुप अपना जो है, है ना, उसको ज्वाइन नहीं कर रखा, व्हाट्सएप चैनल को, इंस्टाग्राम तो ठीक है अभी छोड़ सकते हो, एग्जाम आने वाले, टेलीग्राम पे अपना जो ashish singh lectures का चैनल है उसको ज्वाइन कर लीजिए, लिंक सारे डिस्क्रिप्शन में है, ताकि आपको कोई भी नोटिफिकेशन मिस नहीं होगा, है ना। और दूसरा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि रफ्तार बैच आपका आने वाला है। और रफ्तार बैच के साथ साथ एक चीज और बता दूं, एक तारीख नोट कर लो, 10 दिसंबर। हर क्लास के बच्चे के लिए कुछ ना कुछ है। 10th के हो कुछ ना कुछ है, 11th के हो कुछ ना कुछ है, 12th के हो कुछ ना कुछ है, जेई की तैयारी कर रहे हो कुछ ना कुछ है, NEET की तैयारी कर रहे हो कुछ ना कुछ है। तो तैयार रहें इस दिन के लिए। 10 दिसंबर अपनी डायरी में नोट कर लो। 10 दिसंबर को शाम को एक लाइव स्ट्रीम होगी और उस लाइव स्ट्रीम में asl जो है वो आपके साथ कुछ ऐसा शेयर करेगा कि आपका दिल गदगद हो जाएगा।
ठीक है, कुछ बहुत बड़ा, कुछ बहुत शानदार जो है वो आपके साथ शेयर होगा 10 दिसंबर को। तो be ready for tenth of December. Okay, चलिए तो शुरू करते हैं बेटा। अब एक चीज का ध्यान रखें कि आज के चैप्टर में आप लोग एक चीज का ध्यान रखोगे, क्या कि सर क्लास में साथ साथ ही नोट्स बनाने हैं, पहली बात। दूसरी बात, आज जो कुछ भी पढ़ाया जाएगा आप क्लास खत्म होने के बाद रात को सोने से पहले भले ही 10 मिनट के लिए सही उसका रिवीजन जरूर करेंगे। बिना रिवीजन के आप आगे नहीं बढ़ेंगे। ये प्रॉमिस अगर आप करते हैं तो आज की क्लास से आप Aldehyde Ketone कार्बोक्सिलिक में मेरे साथ चल सकते हो। शुरू करें। हालांकि मैं साफ साफ बता दूं, ये चैप्टर प्रीवियस चैप्टर से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है, तो आपको उस चीज़ का फीलिंग तो इसमें आएगी। तो हम पढ़ने जा रहे हैं Aldehyde Ketone कार्बोक्सिलिक। जल्दी से हैशटैग जिद कर, भौतिक गुणधर्म एप्लीकेशन में मिलेंगे। चलिए हैशटैग जिद कर, हेडिंग लगाइए aldehyde ketone carboxylic, aldehyde ketone and carboxylic, aldehyde ketone and carboxylic acid. शुरू करें बेटा। बच्चे कहते हैं हिंदी में भी लिखो इसके बारे में। देखिए हिंदी में भी ये इस प्रकार से Aldehyde लिखा जाता है, हिंदी में ये इस प्रकार से Ketone लिखा जाता है और इसे हिंदी में ही इस प्रकार से कार्बोक्सिलिक अम्ल लिखते हैं। ठीक है, तो इनकी हिंदी भी वही है। सब भयंकर कॉन्फिडेंस आया है फिर इस वाली क्लास में। अच्छा, जेई NEET की क्लास की बात कर रहे हो क्या? अच्छी बात है। तो Aldehyde Ketone कार्बोक्सिलिक की बात चल रही है। Aldehyde Ketone कार्बोक्सिलिक एक्चुअल में ये एक परिवार के तीनों एक ही परिवार के सदस्य हैं। जैसे होता है ना Kapoor's family, Sharma's family, Pawar family, तो वैसे ही ये तीनों जो हैं, आप समझिएगा, ये तीनों एक ही फैमिली से आते हैं। तो Aldehyde, Ketone और कार्बोक्सिलिक, Aldehyde, Ketone और कार्बोक्सिलिक तीनों एक ही फैमिली से आते हैं और वो फैमिली है कार्बोनिल फैमिली, कार्बोनिल समूह।
कार्बोनिल समूह आपका होता है सी डबल बॉन्ड ओ। आप अच्छे से जानते हैं ऑक्सीजन की विद्युत ऋणात्मकता ज्यादा है, तो हमेशा आप ये चीज पाएंगे कि कार्बन पार्शियल पॉजिटिव और ऑक्सीजन पार्शियल नेगेटिव रहने वाली है। ठीक, अब एक्चुअल में एल्डिहाइड, कीटोन, कार्बोक्सिलिक बनते कैसे हैं वो समझिए। ये आपका कहलाता है कार्बोनिल परिवार। This is called as your carbonyl family, carbonyl समूह, इंग्लिश में इसको कार्बोनिल ग्रुप कहते हैं। अब अगर आप इस कार्बोनिल समूह में, इस सी डबल बॉन्ड ओ में एक तरफ कार्बन समूह जोड़ दें और एक तरफ हाइड्रोजन जोड़ दें, तो इससे जिस क्रियात्मक समूह का जन्म होता है वो है एल्डिहाइड। मैं बच्चों को याद कराने के लिए हमेशा इस तरह से बोलता हूं कि इसको आप ऐसे याद कीजिए, R C H O aldehyde, ऐसे याद करो इसको, C H O aldehyde, C H O aldehyde, C H O aldehyde, C H O aldehyde. लिखो कमेंट सेक्शन में C H O aldehyde. C double bond O है, सी डबल बॉन्ड ओ है, सी डबल बॉन्ड ओ के दोनों तरफ अगर आप कार्बन समूह जोड़ दो, जरूरी नहीं है कि वो बराबर हो, अलग अलग भी हो सकते हैं, बराबर भी हो सकते हैं। सी डबल बॉन्ड ओ के दोनों तरफ, ध्यान से देखना, यहां सी डबल बॉन्ड ओ के एक तरफ कार्बन, एक तरफ हाइड्रोजन। अगर सी डबल बॉन्ड ओ के दोनों तरफ आप कार्बन जोड़ दें तो ये कौन सी कैटेगरी में चला जाता है? कीटोन की कैटेगरी में चला जाता है। This is called as ketone. अगर आप सी डबल बॉन्ड ओ के एक तरफ कार्बन समूह जोड़ दें, आप सी डबल बॉन्ड ओ के एक तरफ कार्बन समूह जोड़ दें और सी डबल बॉन्ड ओ के एक तरफ आप OH जोड़ दें, तो मैं बच्चों को इसको ऐसे याद कराता हूं कि आर सी ओ ओ एच ये आपका होता है कार्बोक्सिलिक। समझ आ गया? तो ये एक ही परिवार के हैं तीनों, कौन? एल्डिहाइड, कीटोन, कार्बोक्सिलिक, तीनों एक ही परिवार के हैं। और इनका परिवार कौन सा है? तो ये कार्बोनिल फैमिली से आते हैं, ये कार्बोनिल समूह से आते हैं। अगर आप एक तरफ H एक तरफ R जोड़ देंगे तो R C H O aldehyde. Example ले लो C H three C H O, ठीक है बच्चा। कीटोन, दोनों तरफ कार्बन जोड़ दीजिए, दोनों तरफ कार्बन समूह जोड़ दो, ये लो कीटोन हो गया। देखिए ना आप आराम से वापस समझ लीजिए।
सी डबल बॉन्ड ओ के दोनों तरफ क्या जुड़ गया, कार्बन समूह। एक तरफ कार्बन समूह और एक तरफ OH जोड़ दीजिए, ये आपका बन जाएगा कार्बोक्सिलिक। तो ये आपका एग्जाम्पल हो गया बेटा Ketone का, और ये आपका एग्जाम्पल हो गया कार्बोक्सिलिक का। बताओ सही है? अब आपको एक बात बताता हूं तगड़ी, क्या आपने एक टॉपिक पढ़ा था? अब अपन क्या कर रहे हैं, अब अपन इन सब का निर्माण पढ़ेंगे, विरचन। आपको पता है पहला टॉपिक यही होता है कि जो आपका, अब आपको पहचान हो गई ना, यहां तक मक्खन है ना बेटा, कि Aldehyde क्या चीज है, Ketone क्या चीज है, कार्बोक्सिलिक क्या चीज है, पहचान हो गई आपको अच्छे से। कोई बच्चा ऐसा तो नहीं है कि हमें नहीं समझ आ रहा सर, क्लियर है यहां तक तो? चलो अब चैप्टर नंबर टू का एक टॉपिक याद करो, अल्कोहल का ऑक्सीकरण। याद आया कुछ? मैं इसका हल्का सा हिंट देता हूं आपको। चैप्टर नंबर टू में आपने पढ़ा था, चैप्टर नंबर टू मतलब मैं ऑर्गेनिक की बात कर रहा हूं, है ना, कंफ्यूज मत हो जाना। ये आपने पढ़ा था अल्कोहल वाले चैप्टर में। अब हम यहां क्यों पढ़ रहे हैं बताता हूं। हम देख रहे हैं इनका विरचन। किसका विरचन? Aldehyde का विरचन, Ketone का विरचन, कार्बोक्सिलिक का विरचन। आपको याद आया हो तो हमने एक बहुत बड़ा टॉपिक पढ़ा था। बच्चे कहते हैं सर आप Aldehyde Ketone कार्बोक्सिलिक को कम समय में कैसे करा देते हो? मैं अल्कोहल, फिनॉल, ईथर और हेलो एल्केन हेलोरिन पे इतनी मेहनत करता हूं कि asl से पढ़ने वाला बच्चा इस चैप्टर में अपना टाइम बचा सकता है। क्या आपको मैंने सिखाया था कि अगर आपके पास अल्कोहल हो तो आप अल्कोहल से उसका ऑक्सीकरण करा के Aldehyde एंड Ketone बना सकते हैं।
Aldehyde का फिर से ऑक्सीकरण करा के आप कार्बोक्सिलिक बना सकते हैं। क्या मैंने आपको बताया था कि अगर आप वन डिग्री अल्कोहल लोगे और वन डिग्री अल्कोहल का ऑक्सीकरण कराओगे तो आपको Aldehyde मिल सकता है, और Aldehyde का फिर से ऑक्सीकरण कराओ तो आपको कार्बोक्सिलिक मिल सकता है। या फिर आप प्रबल ऑक्सीकारक काम में ले लो तो डायरेक्ट आप अल्कोहल से कहां जा सकते हो, कार्बोक्सिलिक पे। हाथ ऊपर करेंगे वो सारे बच्चे जिनको वो क्लास याद है, पीसीसी, पीडीसी, ये सब पढ़ा था अपन ने। अल्कोहल से कार्बोक्सिलिक भी बनाया जा सकता है डायरेक्ट, बस इसके लिए आपको प्रबल ऑक्सीकारक की जरूरत पड़ेगी, है ना। और एक और बात, अगर आप टू डिग्री अल्कोहल लेते हो तो टू डिग्री अल्कोहल से केवल क्या बन सकता है, इससे केवल Ketone ही बनता है। तो ये हम लोग पहले वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं, जस्ट लास्ट चैप्टर में पढ़ा है। अब कुछ बच्चे ऐसे होंगे, सर हमने तो ये सोच के आए थे नया चैप्टर है सबको समझ में आएगा, अब आपने तो पिछले चैप्टर की बात डाल दी। तो ये विरचन की पहली अभिक्रिया मैं आपको बता रहा हूं अल्कोहल के ऑक्सीकरण द्वारा। तो ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो यहाँ वापस पढ़ाने का सेंस नहीं बनता। पर हाँ, जो बच्चे नए हैं, मैं इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में एक लिंक दे दूंगा आपको उस वीडियो का जहां ये सबको समझाया हुआ है। इसके ठीक बाद अब जो मैं टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूं उसका इससे कोई संबंध नहीं है, तो आपको वो समझ में आ जाएगा। और ऑब्वियस सी बात है, हम लोग पुराने चैप्टर के अंदर मेहनत करते हैं तो उन रिएक्शन को इस चैप्टर में तो यूज़ करना बनेगा ना, ज़बरदस्ती दोबारा उतनी ही मेहनत क्यों की जाएगी। हमारे तीस से पैंतीस मिनट तो बच गए ना, एक क्लास ही बच गई है मान लो, क्योंकि इस पूरे टॉपिक को पढ़ाने में एक क्लास के आसपास जाता है। वो हम ऑलरेडी अल्कोहल में पढ़ चुके हैं कि अल्कोहल के ऑक्सीकरण से हमें Aldehyde और Ketone प्राप्त होता है। अब आपको समझ में आया कनेक्शन क्या है? आप Aldehyde Ketone कार्बोक्सिलिक के निर्माण में भी ये सारी अभिक्रिया पढ़ोगे, और आपने वहां क्यों पढ़ी? क्योंकि वहां पे अल्कोहल की रासायनिक अभिक्रियाएं पढ़ी जा रही थी। तो एक रासायनिक अभिक्रिया में किसी का निर्माण होता है तो उसके निर्माण में उसको पढ़ना पड़ता है, और कोई अभिक्रिया कर रहा होता है। हमारे एसलियंस कमेंट भी कर रहे हैं कौन था कौन था कौन था क्या था। गुड, चलो तो पहली अभिक्रिया जो है लास्ट चैप्टर से आपको मिल जाएगी, आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आपको पढ़ लेनी है। अब जो हम शुरू करने जा रहे हैं बेटा वो है दूसरी अभिक्रिया, और ये अभिक्रिया बहुत ही शानदार है। इसमें तो आपको एकदम आनंद की प्राप्ति होगी, आनंद की अनुभूति होगी इस अभिक्रिया को देख करके। शुरू करें, हेडिंग लगाओ। सेकंड रिएक्शन अपन पढ़ने जा रहे हैं जिससे अपन बनाएंगे Aldehyde Ketone कार्बोक्सिलिक, वो है ओजोनी अपघटन। चलो लिखो, हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, ओजोनी अपघटन। ओजोनी अपघटन, हेडिंग लगाएंगे सभी। ओजोनी अपघटन को ओजोनोलाइसिस के नाम से भी जानते हैं।
तो ओजोनी अपघटन को किस नाम से जानते हैं? ओजोनी अपघटन को अपन ओजोनोलाइसिस के नाम से भी जानते हैं। सर मैं आईआईटी जाके रहूंगा, करो मेहनत, आ जाओ फिर दस तारीख का वेट करो। मैं काफ़ी हिंट दे रहा हूँ ना आपको दस तारीख के बारे में, कोई बात नहीं। और किसी बच्चे को अगर टेस्ट लेना है मेरे फिजिक्स Chemistry का रियल टेस्ट, तो आईआईटी वाले चैनल के ऊपर जाके क्लासेस अटेंड कर लेना जो अभी चल रही है, रियल टेस्ट पता चल जाएगा ashish sir का क्या है। चलिए, तो एल्कीन का ओजोनी अपघटन किसका करवाएंगे अपन? ओजोनी अपघटन अपन कराएंगे एल्कीन का। तो एक्चुअल में ओजोनी अपघटन भी किसका होगा? ओजोनी अपघटन होगा एल्कीन का। तो हम कराने जा रहे हैं एल्कीन का ओजोनी अपघटन। शुरू करें। इसे मान लो आपने एक एल्कीन ली C H two double bond C H two, ठीक है। आपको इसकी रिएक्शन किस किस से करानी है वो समझिए। प्रोडक्ट क्या बनेगा, प्रोडक्ट क्या बनेगा वो तो मैं डायरेक्ट बता दूंगा। तो C H two double bond C H two से आपको रिएक्शन करनी है, किस किस से रिएक्शन करवाने है वो देखिए। आपको रिएक्शन करवानी है O three C C L four से, पहली चीज ओजोन और सी सी एल फोर। दूसरा आपको लेना है जिंक एच टू ओ। तो एल्कीन आप चाहो तो कमेंट सेक्शन में लिखते भी चलो ताकि आपको अभी के अभी ही सारी की सारी रिएक्शन जो है आपके दिमाग में फिट होती जाएं, ठीक है। तो आप चाहें तो लिखते हुए भी चल सकते हैं। C H two double bond C H two की रिएक्शन करवानी है किससे? O three से और सी सी एल फोर से, जिंक और जल से। शुरू करें, कैसे करवाएंगे सर, देखिए स्टार्ट करते हैं। इस रिएक्शन को करवाने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है बताऊं? आपने ये लिख दिया, अब कुछ नहीं करना है, बस यहां से ब्रेक करना है, इसको ऑक्सीजन दे दो, इसको ऑक्सीजन दे दो। डायरेक्ट ट्रिक बता रहा हूं बेटा, यहां से ब्रेक करो, इसको ऑक्सीजन दे दो, इसको ऑक्सीजन दे दो, दो उत्पाद बन जाएंगे, बात खत्म। कैसे सर करके दिखाओ, अभी दिखाते हैं। यहां H2 है, मतलब दो H है जो कार्बन से कनेक्टेड है। आपने कार्बन को ऑक्सीजन दे दी, ये लो, एक उत्पाद बन गया Aldehyde. क्या बन गया आपका? ये आपका बन गया Aldehyde. प्लस CH2 था वही, कार्बन के साथ दो H थे, कार्बन का डबल बॉन्ड टूटा, वो इसने इस ऑक्सीजन के साथ बना लिया, तो यहां भी क्या मिल गया आपको? Aldehyde. तो मोटे मोटे तौर पे आपको एल्कीन का ओजोनी अपघटन कराना आना चाहिए कि वो कैसे कराया जाएगा।
ठीक है, तो क्या बन गया, एच सी एच ओ बन गया। नाम लिखेंगे तो नामकरण संस्कार पहले सिखा चुका हूं, इसका नाम हो जाएगा मेथेनल। मैथ सिंगल बॉन्ड है और फिर एल है, Aldehyde के लिए एल का प्रयोग होता है। ऑर्गेनिक Chemistry अगर मेरे से पढ़ रहे हो तो आईयूपीएसी तो आपने पढ़ ही लिया होगा, डेफिनेट सी बात है। तो Aldehyde के लिए अपन एल शब्द का प्रयोग करते हैं, Ketone के लिए अपन ओ एन ई ओन शब्द का प्रयोग करते हैं बेटा, और कार्बोक्सी के लिए ओइक एसिड का प्रयोग करते हैं। मेरी ऑर्गेनिक बहुत कनेक्टेड होती है वैसे, इस बात का ध्यान रखना। ओके, स्तर कुछ उस तरह से मेंटेन है। जो बच्चा एक बार आईयूपीएसी पढ़ लेगा ashish singh lectures से, उससे सारे सवाल बनेंगे आईयूपीएसी के, तय है। उम्मीद करता हूँ आप देख के आए होंगे क्लास। चलिए अब मैं आपको एक सवाल दूं करने के लिए, आप ट्राई करोगे? चलो इसको आप ट्राई करो, आप इसमें बना के बताना मुझे कि आपसे उत्पाद बन पा रहा है या नहीं बन पा रहा है। चलो सवाल आपसे होना चाहिए ना, चलिए करके दिखाइए। हम्म चलिए बताइए क्या क्या बनेगा, ट्राई कीजिए खुद से। ट्रिक मैंने आपको बता दी, ट्रिक क्या है, ट्रिक क्या है, ट्रिक है डबल बॉन्ड को तोड़ दो, इसको एक ऑक्सीजन, इसको एक ऑक्सीजन, बस। बताइए क्या बन रहा है, जल्दी से बताइए क्या बन रहा है, बताइए क्या बन रहा है, बताइए क्या बन रहा है। सिंपल है यार, यहां से ब्रेक कर दो ना, क्या दिक्कत है, यहां से ब्रेक कर दो, एक इसको देना है, एक इसको देना है, तो एक ऑक्सीजन इसको मिल जाएगी, एक ऑक्सीजन उसको मिल जाएगी। क्या बनेगा देखिए, क्या बनेगा देखिए, C H three C C H three. अब देखना double bond O, double bond O जोड़ दो, ये लो, तो पास वाले के साथ भी डबल बॉन्ड जोड़ जोड़ दो, तो इसके पास एच तो ऑलरेडी है, डबल बॉन्ड ओ जोड़ दो। क्या आप चेक कर पा रहे हैं? तो इसके साथ डबल बॉन्ड ओ जोड़ दिया अपन ने, तो क्या है, C H three C double bond O C H three, क्या बनाइए, Ketone. आराम से देखो सब समझ में आएगा। ये ऐसा दिख रहा है सी एच थ्री, इस सी एच थ्री से कार्बन कनेक्टेड है, कार्बन से अब अपन ने क्या कनेक्ट कर दिया, ऑक्सीजन। इस कार्बन से और क्या कनेक्टेड है, सी एच थ्री। क्या अब आपको ये Ketone के रूप में दिख रहा है? हाँ अब दिख रहा है सर, क्या बात है, बढ़िया। इधर C H three, सी एच थ्री के साथ क्या कनेक्टेड है? सी एच, क्या सी एच को ऐसे लिख सकते हैं? हम्म, कार्बन के साथ क्या जोड़ दिया? ऑक्सीजन। क्या आपको नहीं लगता ये एल्डीहाइड बन चुका है एक्चुअल में? हैशटैग मक्खन, दोनों में से किस उत्पाद का, दोनों बनेंगे बेटा, और दोनों का ही उपयोग किया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों का ही प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। इसी रिएक्शन को करवाने का मेरे पास एक और ऑप्शन है, एक और तरीका भी है, बताऊं क्या? घर बनाओ घर तोड़ो। इसी रिएक्शन को करवाने की मेरे पास एक ट्रिक और है, बता दूं? जैसे इसी को लेके बनाते हैं, C H two double bond C H two. सबसे पहले रिएक्शन करने कौन आ रहा है? ओजोन। तो ओजोन का ओ थ्री ले लो सी सी एल फोर की उपस्थिति में। अब ध्यान से देखना ये कैसे करेंगे। तो कार्बन क्यों अलग हो रहा है, रिएक्शन हो रही है ना बेटा, ध्यान से देखिए। आप C H two C H two को लिख दो ऐसे का ऐसा, ठीक है। और अगर आपको थोड़ा बुरा कम लगे तो आप मेरी एक बात और मान सकते हो, अगर आपको थोड़ा बुरा कम लगे तो इस कार्बन को लिख लो ऐसे, और इसके जो दोनों एच है उनको पीछे लिख दो, इस कार्बन को लिख लो ऐसे, उसके दोनों एच इधर लिख दो। अब मैं आपको ये बोल रहा हूं कि घर बनाओ, इस कार्बन, अगर मैं यहां से बॉन्ड ब्रेक कर दूं तो इस कार्बन के भी दो बॉन्ड फ्री हो गए और इस कार्बन के भी दो बॉन्ड फ्री हो गए। तो इस कार्बन के जो दो बॉन्ड फ्री हुए हैं वो ऐसे दिखा दो, और इस कार्बन के जो दो बॉन्ड फ्री हुए हैं वो ऐसे दिखा दो, सही है ना। तो इस कार्बन के जो दो बॉन्ड फ्री हुए हैं, एक बॉन्ड ऐसे और एक बॉन्ड ऐसे दिखा दो, और इस कार्बन के जो दो बॉन्ड फ्री हुए हैं, एक बॉन्ड ऐसे और एक बॉन्ड ऐसे दिखा दो। अब आपने अभिक्रिया किससे कराई है? ओजोन से कराई है। ओजोन में कितनी ऑक्सीजन होती है? तीन, एक यहां, एक यहां, एक यहां। ये लो, क्या घर बन गया है? क्या घर बन गया है? देखो क्या घर बन गया है।
क्या घर बन गया है? सही बन गया। तो घर बनाओ, ये आपका पहला स्टेप ट्रिक का पूरा हुआ जिसमें था घर बनाओ। अब अगला स्टेप क्या होगा सोचिए, घर तोड़ो। कैसे? सेकंड कौन है? Zinc H two O. तो सेकंड केस में आप किसको यूज करोगे? Zinc H two. वो क्या करेगा देखना, वो ऐसे इस घर को तोड़ देगा, यहां से और यहां से। जिंक इस ऑक्सीजन को अपने साथ ले जाएगा ZnO बना करके। कम ऑन यार, इजी है। जिंक आप, आप ऐसे भी लिख सकते हो कि उत्पाद में आपको ZnO प्राप्त होगा। तो जिंक क्या करेगा? जिंक इस ऑक्सीजन को, जिंक इस ऑक्सीजन को अपने साथ ले जाएगा, क्या बना करके? ZnO बना करके। अब क्या बचा? CH2, तो H C एक और H, इधर वाला बॉन्ड टूट गया, तो ये बॉन्ड किसके साथ बनेगा? इस ऑक्सीजन के साथ, डबल बॉन्ड हो। क्या ये वही उत्पाद है जो भी अपन बना रहे थे? प्लस CH2, दो H, दो H, ये बॉन्ड ब्रेक हो गया, ये बॉन्ड ब्रेक हो गया, कार्बन ऑक्सीजन के बीच में क्या बन जाएगा? डबल बॉन्ड ओ। ये लो। तो H2O क्या करेगा? H2O कुछ नहीं करेगा, H2O केवल केवल हेल्प कर रहा है। और इस रिएक्शन का मैकेनिज्म आपके कोर्स में नहीं है, इसलिए आपको इस रिएक्शन के मैकेनिज्म में दिमाग लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको बस ट्रिक की सहायता से मेरे साथ ये समझना है कि हमें इस रिएक्शन को बेसिकली परफॉर्म कैसे करना है। तो हम इस रिएक्शन को बस क्या करना सीखेंगे, हम इस रिएक्शन को बस लिखना सीख रहे हैं, इस रिएक्शन को करना सीख रहे हैं। बताओ कमेंट करके जल्दी से, फिर आगे बढ़ें। फटाफट से कमेंट करके बताओ, फिर जल्दी से आगे बढ़ें। अगर समझ आ जाता है तो समय ख़राब क्यों करेंगे, जल्दी से आगे बढ़ जाएंगे ना भाई। बताओ, ठीक है। अब एक बात बता सकते हो मेरे को, इसमें हुआ क्या? पहले ओजोन जुड़ा, ओजोन के जुड़ने को बोलते हैं ओजोनीकरण। बच्चे बोलते हैं सर एग्जाम में आएगा तो कैसे लिखेंगे, लैंग्वेज बता दीजिए। अभी बताते हैं। asl के एक भी बच्चे को कुछ भी याद नहीं करना पड़ता है, asl का बच्चा खुद समझ के लिखता है। कैसे देखना, क्या आपने अभी एक चीज देखी कि सबसे पहले ओजोन जुड़ गया, तीनों के तीनों ऑक्सीजन इसके पास जाके जुड़ गई। किसी का भी जुड़ना नीकरण हो जाता है। हाइड्रोजन जुड़ा हाइड्रोजनीकरण, हेलोजन जुड़ा हेलोजनीकरण, नाइट्रो जुड़ा नाइट्रीकरण, सही है। तो यहां पे कौन जुड़ा? ओजोन। तो क्या होगा? ओजोनीकरण। तो सबसे पहले जो एल्कीन है उसका क्या होता है? ओजोन के जुड़ने से ओजोनीकरण, सही है। फिर इस जिंक और H2O ने क्या किया? फिर इस जिंक और H2O ने इस ऑक्सीजन को यहां से निकाल दिया और तोड़ दिया। ऑक्सीजन के निकलने से क्या होता है? अपचयन, अपचयन होता है भाई। ऑक्सीजन का जुड़ना ऑक्सीकरण, निकलना अपचयन। तो क्या हो गया यहां पे? अपचयन। तो क्या लिखेंगे? पहले हुआ ओजोनीकरण, फिर हुआ अपचयन। जिंक H2O मिलकर के अपचायक का काम कर रहे हैं। अब H2O का रोल तो मैकेनिज्म में समझ आ सकता है, मैकेनिज्म हमारे सिलेबस में है नहीं, तो फिर क्यों दिमाग खराब करना है, बस पता लगाना है कि ये इसकी उपस्थिति यहाँ पे रहेगी। CCl4 का काम है इस ओजोन को ऐड करने में मदद करना, अब वो भी हमारे सिलेबस में नहीं है तो मैकेनिज्म में हमको जाना नहीं है। तो ओजोन की हेल्प कर रहा है CCl4, यहाँ पे ये दोनों मिलकर के काम कर रहे हैं। तो क्या लैंग्वेज में कोई दिक्कत, किसी की परेशानी? आवाज आएगा लैंग्वेज लिखवा दूं? चलो हम इसको भी, अब आप बोलोगे सर ये छत्ते वाले से बेटर तो ये है, इस ये ज़्यादा इजी है। हाँ सही बात है, ये ट्रिक ज़्यादा इजी है। पर सर आपने वो ट्रिक क्यों बताई? क्योंकि मुझे आपको डेफिनेशन याद करवानी थी। मैं कभी भी कुछ भी ऐसे ही नहीं करता हूँ। बारह साल का जो एक्सपीरियंस है उस एक्सपीरियंस की झलक आपको ऐसे नहीं पता चलेगी, जब एग्जाम में सवाल आएगा तब पता चलेगी। मैंने आपको ये ट्रिक क्यों बताई? क्योंकि मुझे आपके दिमाग में वो डेफिनेशन फिट करनी थी ओजोनीकरण और फिर अपचयन वाली, इसलिए मैंने ये ट्रिक आपके दिमाग में डाली। बाकी मुझे भी पता है वो आसान है, है ना। चलो लिखें लैंग्वेज, लैंग्वेज लिखें यहाँ पे, कहाँ लिख लें, यहाँ लिख लें, लिखो भाई, लिखो फटाफट। एल्कीनो, एल्कीन का O3 द्वारा, एल्कीन का O3 द्वारा ओजोनीकरण करने पर, एल्कीन का O3 द्वारा ओजोनीकरण करने पर एल्कीन का O3 द्वारा ओजोनीकरण करने पर प्राप्त, अब एक बात समझना, ये जो बीच में बना है इसको ओजोनाइड कहते हैं। क्या बोलते हैं? ओजोनाइड। तो हमने एक्चुअल में किया क्या, हमने एल्कीन का ओजोनीकरण करने पर, ओजोन जोड़ने पर जो ओजोनोइड प्राप्त हुआ, उस ओजोनाइड का जिंक H2O से क्या करा दिया, अपचयन, और उससे हमें क्या प्राप्त होने की संभावना है। आपने देखा Aldehyde भी बन सकता है और Ketone भी बन सकता है। तो ओजोनीकरण, ओजोनी अपघटन से हमें Aldehyde भी प्राप्त हो सकता है और Ketone भी प्राप्त हो सकता है। सही है। तो लिखिए एल्किनो, एल्कीन का O3 द्वारा ओजोनी अपघटन करने पर प्राप्त ओजोनाइड का, ओजोनाइड का जिंक H2O द्वारा अपचयन कराने पर, जिंक H2O द्वारा अपचयन कराने पर क्या प्राप्त होता है? Aldehyde, कभी-कभी Ketone भी प्राप्त हो सकता है कराने पर, Aldehyde या Ketone या दोनों, कभी-कभी दोनों साथ में ही प्राप्त हो जाते हैं, या दोनों प्राप्त होते हैं। ये है लैंग्वेज। क्या asl के बच्चे को लैंग्वेज लिखने में कोई समस्या हो सकती है कभी? आपने कंसेप्ट को समझा ही इतना प्रेम से है। चलिए अब इसको भी ट्रिक से करके देख लेते हैं एक बार, जो अभी नई वाली ट्रिक है, है ना। ट्रिक नंबर वन हो गया, इसको भी ट्रिक नंबर दो से करके देखते हैं। Let's play the game. इसको भी ट्रिक नंबर दो से करने की कोशिश कर लेते हैं। कर लें क्या? बोलो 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 बोलो, कर लें क्या, कर लें क्या? चलो सबसे पहले ऐसे लिखो C H three C C H three. आप चाहो तो इन दोनों को अलग लिख दो पहले, इस सी को यहीं रहने दो, C H three C H three को ऐसे लिख दो, सी एच थ्री इधर, सी एच थ्री इधर। अब देखना इधर भी ऐसे ही कर लो, सी दोनों बॉन्ड फ्री हैं उसके, एक तरफ एच जुड़ा हुआ है, एक तरफ सी एच थ्री जुड़ा हुआ है। मैंने क्या बताया था, पहले आपको घर बनाना है, तो इसके दो बॉन्ड फ्री किए, इसके दो बॉन्ड फ्री किए, कर दिए। अब दोनों तरफ इधर ऑक्सीजन, इधर भी ऑक्सीजन, घर सुंदर बनाना चाहिए ना अपन को इसका। इसका दो बॉन्ड फ्री, इसके भी दो बॉन्ड फ्री।
ये लो, बन गया घर। अब अगर आपका घर बन गया है, अब अगर आपका घर बन गया है, अब अगर आपका घर बन गया है, ठीक है, तो इसको तोड़ना है। तो अगले स्टेप में क्या करेंगे, यहां से ब्रेक करेंगे, यहां से ब्रेक करेंगे, ठीक है। तो जैसे ही ब्रेक करेंगे क्या होगा, अब तो आपको पता है C S three C C S three C double bond O ketone बन जाएगा और C S three C double bond O H aldehyde बन जाएगा। और ये काम किसकी सहायता से होगा, जिंक एच टू ओ की सहायता से होगा। तो जेड एन ओ जो है वो बाहर निकल जाएगा। तो किसी भी ट्रिक से करो उत्पाद तो बन ही जाएगा। चलो हाथ ऊपर करेंगे या फिर हम बोलेंगे या मक्खन लिखेंगे कमेंट सेक्शन में कि सर ये रिएक्शन जो है एकदम मस्त समझ में आ गई है, जल्दी बता दो। फिर अपन अगली रिएक्शन की तरफ चलते हैं। फिर मैं आपको एक सवाल भी दे देता हूँ करने के लिए, ऐसी बात नहीं है, मैं आपको एक सवाल भी दे देता हूँ करने के लिए। मैं अभी आपको एक सवाल भी दे देता हूँ, तो खुद से भी लिख सकते हो यार, ऐसी बात नहीं है, लैंग्वेज खुद से भी लिखी जा सकती है। मैं आपको इसलिए बताता हूँ कि लैंग्वेज आप खुद से भी लिख सकते हो। ऐसे घबराए घबराए मत करो कि लैंग्वेज तो हमसे लिखी जाएगी नहीं, एग्जाम में हम कैसे लिखेंगे। अरे कुछ नहीं करना होता है, बस कौन किससे क्या बना रहा है वो बताना ही तो है, दैट्स इट। चलो अब इसके उत्पाद बनाने के लिए ट्राई कर लो, लास्ट सवाल, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। इसके उत्पाद बनाने का ट्राई कर लो, चलो ट्राई करो, इसके उत्पाद कैसे बनेंगे, इसके उत्पाद ट्राई कर लो फटाफट। ओजोनी अपघटन कराना है, ठीक है, ट्राई कर लीजिए कैसे बनेगा। गौरव हमेशा खुश रहो, खूब तरक्की करो बेटा, बस खूब तरक्की करो, खूब मेहनत करो, अच्छा रिजल्ट लेके आओ।
क्या बना, बना के देखा। <clears throat> चलो देखते हैं क्या बना। कुछ नहीं करना है, सबसे पहले तो घर बनाना है फिर तोड़ेंगे। जैसे डायरेक्ट कर सकते हैं ना, अगर डायरेक्ट स्टेप से करना हो, यहाँ से ब्रेक किया, इसको ऑक्सीजन इसको ऑक्सीजन, क्या बन जाएगा? डायरेक्ट आप बता सकते हो C H three C double bond हो। ये लो भाई साहब, ये बन गया आपका Ketone. उसके बाद इधर इस कार्बन के, इस कार्बन जुड़ गई ऑक्सीजन, ऐसे दिखा दो, इससे जुड़ा हुआ इधर सी एच थ्री, इधर C H two C H three. तो हमारी ट्रिक नंबर वन से डायरेक्ट हो सकता है, कुछ नहीं करना, बन गया। पर अगर आपको छत्ते वाली ट्रिक से करना है तो भी बता देता हूँ मैं आपको। आपने इसको ऐसे लिख दिया सी एच थ्री सी, इस सी एच थ्री को आपने इधर लिख दिया ऐसे, ठीक है, इसको आपने ऐसे लिख दिया सी, इधर लिख दिया सी एच थ्री और इधर लिख दिया C H two C H three. चलो इसका एक बॉन्ड फ्री, इधर एक बॉन्ड ऐसे फ्री, इसका एक बॉन्ड ऐसे फ्री, एक बॉन्ड ऐसे फ्री, इसका एक बॉन्ड ऐसे फ्री, इसका एक बॉन्ड ऐसे फ्री। यहाँ आ गया ऑक्सीजन, यहाँ आ गया ऑक्सीजन, यहाँ आ गया ऑक्सीजन। अब ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए। अब अगला केस किसका है? जिंक एच टू, तो ये यहाँ से ब्रेक होगा, ये यहाँ से ब्रेक होगा। C H three C C H three double bond O, एक उत्पाद ये बन गया, प्लस में C H three C C H two C H three oxygen के साथ डबल बॉन्ड ओ। तो ये आपका एक Ketone आपका ये हो गया और एक Ketone आपका ये हो गया। डन है क्या? मस्त, डन। कोई दिक्कत परेशानी किसी भी प्रकार की? मतलब इजी है, रिएक्शन का तरीका बहुत इजी है। अब अपन अगली रिएक्शन जो कर रहे हैं वो थोड़ी खतरनाक सी लग सकती है देखने में, तो चलिए खेलते हैं इसके साथ। एल्काइन के जल योजन द्वारा, लेट्स स्टार्ट। ये तीसरा निर्माण का तरीका है, लिखिए एल्काइन के जल, एल्काइन के जल योजन द्वारा। इसमें आपको काफी दिमाग लगाना पड़ सकता है क्योंकि इसमें टॉटोमेरिज्म आएगा, चलावयवता, जो आज पढ़ाऊंगा मैं इलेवेंथ वाले क्लास के अंदर। तो 9 बजे साधना सीरीज चलती है जिसके अंदर अभी अपन इलेवेंथ की ऑर्गेनिक पढ़ रहे हैं, तो उसमें आज टॉटोमेरिज्म पढ़ाया जाएगा और उस टॉटोमेरिज्म का उपयोग यहाँ देखोगे आप। तो इसलिए मैंने ट्वेल्थ वाले बच्चों को साफ साफ बोला था कि आप टॉटोमेरिज्म तो छोड़ो, आपको अगर इलेवेंथ की बेसिक ऑर्गेनिक Chemistry नहीं आती है तो आपको <clears throat> साधना सीरीज को पूरा फॉलो करना चाहिए, वो इसीलिए कहा था। चलिए देखिए, तो एल्काइन के जल योजन से कैसे होगा। आपने लिया सबसे पहले एल्काइन, ध्यान से देखिए, आपने लिया सबसे पहले alkyne C H triple bond C H. आप इसमें क्या यूज कर रहे हैं, ध्यान से देखिए, आप इसमें यूज कर रहे हैं जल और कैटलिस्ट के रूप में आप ले रहे हैं H G S O four and H two S O four. Mechanism 99% इस सिलेबस में आपके नहीं है, इसलिए आपको मैकेनिज्म के साथ परेशान होने की जरूरत नहीं है। आपको बस रिएक्शन में क्या हो रहा है उस पर फोकस करना है। तो आपने लिया एल्काइन, साथ में लिया जल, अभिक्रिया हो रही है किसकी उपस्थिति में, H G S O four, mercury है, H G S O four और H two S O four की उपस्थिति में आपकी रिएक्शन हो रही है। होता क्या है, ये बॉन्ड शिफ्ट कर जाएगा इसके ऊपर, तो क्या बनेगा, C H double bond C H, इस पे आ जाएगा नेगेटिव, इस पे आ जाएगा पॉजिटिव। अब क्या मुझे आपको ये बताने की जरूरत है कि जल में दो हिस्से होते हैं, H प्लस और OH माइनस। H प्लस वाला हिस्सा जाएगा इस पे और OH माइनस वाला जाएगा उस पे। क्या मुझे ये बताने की जरूरत है? नहीं है ना, तो जोड़ दें C H double bond C H, यहां जोड़ दीजिए H और यहां जोड़ दीजिए OH। और समझने के लिए देखें तो आप इसको ऐसे घुमा के भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ H लिख सकते हैं, यहाँ मतलब एक जगह H जाएगा, एक जगह OH जाएगा, अपने हिसाब से देख लो, मतलब दोनों तरफ सेम ही तो है। <laughs> अगर आप चाहो तो ऐसा भी तो कर सकते हो बेटा, मैं आपको हर संभावना से परिचित कराता हूँ। यहाँ भेज दो, क्या फर्क पड़ता है, दोनों तरफ सेम स्थिति बन रही है। तो ये आपका बन गया। अब इसको अपन Chemistry में इनॉल कहते हैं, क्या बोलते हैं, इनॉल, और ये बहुत ही अस्थायी होता है। अब यहां से कक्षा 11 शुरू होती है, यहां से क्लास 11th स्टार्ट होती है।
OH पड़ोस में डबल बॉन्ड फिर H, इसको इनॉल कहते हैं। और इनॉल बेहद अस्थायी चीज है, तो इनॉल जो है वो फटाफट से खुद को चेंज करता है टॉटोमेरिज्म के थ्रू, जिसको चलावयवता कहते हैं। जिसको क्या बोलते हैं? चलावयवता कहते हैं। अब टॉटोमेरिज्म क्या चीज है, इसके लिए तो बहुत अच्छे से आपको सीखना पड़ेगा, बहुत अच्छे से अपनी बुद्धि को यहाँ पे लेके आना पड़ेगा, क्योंकि अगले पांच minute is going to be very important for you. हाँ जी, तो टॉटोमेरिज्म, चलावयवता की बात करते हैं। इसमें क्या होता है, सबसे पहले आपको अपने फोकस को एक जगह लाना पड़ेगा और ये समझना पड़ेगा कि C H triple bond C H में एक बॉन्ड अगर इधर शिफ्ट हो गया तो ये नेगेटिव हो गया, ये पॉजिटिव हो गया। जल में दो ही चीजें होती हैं, H प्लस और OH माइनस। तो H प्लस चला गया नेगेटिव के पास, OH माइनस चला गया पॉजिटिव के पास, और ये बन गया। इसको बोलते हैं इनॉल। और इनॉल इस दुनिया का काफी अस्थायी कंपाउंड है, तो ये अपने आप को फटाफट से चेंज करेगा। किसमें? अब किसमें करेगा बताऊंगा, बट चेंज करेगा। और किस कंसेप्ट के थ्रू खुद को चेंज करेगा, उस कंसेप्ट का नाम है चलावयवता, टॉटोमेरिज्म। उस कंसेप्ट का नाम क्या है? उस कंसेप्ट का नाम है चलावयवता, अर्थात टॉटोमेरिज्म। अब टोटोमेरिज्म में क्या होता है आपको बताते हैं। जैसे मान लो एक कंपाउंड है X single bond Y double bond Z, और X के पास हाइड्रोजन है, तो हाइड्रोजन चली जाती है Z के पास और डबल बॉन्ड चला जाता है XY के बीच में। ये होता है टॉटोमेरिज्म, और कुछ नहीं।
ठीक है। अरे सर ये क्या था, वापस सुनो। अगर X single bond Y double bond Z है और X के ऊपर हाइड्रोजन है तो टोटोमेरिज्म अर्थात चलावयवता में H चला जाता है Z के पास और डबल बॉन्ड XY के बीच में आ जाता है। पहचान कौन? ये रहा आपका X, सॉरी टॉली तो नीचे करो, इसको थोड़ा बड़ा करो, पहचानो, यह है आपका X, ये है Y और ये है डबल बॉन्ड Z। तो X single bond Y double bond Z और ये है X के पास हाइड्रोजन। तो X की ये हाइड्रोजन किसके पास चली जाएगी? Z के पास। और Y और Z के बीच में डबल बॉन्ड है, वो किसके बीच में आ जाएगा? X और Y के बीच में आ जाएगा। आराम से देखो, टोटोमेरिज्म को आराम से देखिए, ये बहुत ही आसान है, बस कभी-कभी मुश्किल लग सकता है देखने में। वापस समझने का प्रयास करते हैं, उम्मीद करता हूं एक बार में ही समझ में आ जाना चाहिए। अगर X single bond Y double bond Z हो और X के ऊपर H हो तो H चला जाएगा Z के पास और डबल बॉन्ड आ जाएगा इधर, इसको बोलते हैं टोटोमेरिज्म। तो यहां पे हमारा X ये रहा, इसके पास हाइड्रोजन भी है, single bond Y double bond Z, तो जो H है वो चला जाएगा Z के पास, है ना, और डबल बॉन्ड आ जाएगा XY के बीच में। तो टोटोमेरिज्म से क्या बन रहा है देखो, आप ऐसे ही लिखेंगे एरो के ऊपर चलावयवता, ध्यान से देख के बताइए क्या बन रहा है। सी एच, अब इसके पास कितने हाइड्रोजन हो गए, दो पहले से थे, एक और आ गया, तो C H three, double bond हो गया सिंगल सी एच, कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में क्या हो गया, डबल बॉन्ड। ध्यान से देखो, ये आपका बन गया Aldehyde. बताओ।
टॉटोमेरिज्म से एल्डीहाइड भी बन सकता है और Ketone भी बन सकता है। मैं दोनों बना के दिखाऊंगा अभी आपको। इसको निहारो आराम से, प्यार से देखो इसको। समझ आ गया? समझ आते हैं हाथ ऊपर कर दो, फिर एग्जाम्पल और दूंगा, तुम्हारी प्रैक्टिस भी करवाऊंगा, चिंता मत करो, बीच में नहीं छोड़ूंगा आपको। बताओ मजा आ गया? टॉटोमेरिज्म इसी जगह होगा, यहाँ नहीं होगा बेटा। जिस कार्बन पे OH ऑक्सीजन से शुरू होगा, ऑक्सीजन से शुरू करना है आपको, ऑक्सीजन ही एक्स होगी। अब एक्स के बाद वाई डबल बॉन्ड जेड, तो जेड की हाइड्रोजन एक्स की हाइड्रोजन जेड के पास और जेड वाई का डबल बॉन्ड इधर आ जाएगा। डन है। अब एक सवाल दे रहा हूं, इसको लिख लिया होगा आपने, इस सवाल को दिल से करना और होना चाहिए आपसे, ठीक है। इस सवाल को दिल से करना। सोच समझ के करना है इसको, ठीक है। इसमें अच्छी खासी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री लगेगी। Take one minute time and solve this question seriously. कर लिया ट्राई? यहां पर तुम इसको इधर शिफ्ट करते या इसको इधर शिफ्ट करते कोई फर्क नहीं पड़ रहा, बट यहां अपने पास ऑप्शन दो है, ध्यान से देखना। इसलिए कहते हैं फर्स्ट चैप्टर से मेहनत करते हुए आओगे तो सवाल हो पाएगा। यहां हमारे पास दो ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर वन और हम देखने जा रहे हैं ऑप्शन नंबर टू, ठीक है।
ऑप्शन नंबर वन में क्या होगा समझिएगा। ऑप्शन नंबर वन में ये होगा कि ये बॉन्ड इधर शिफ्ट कर जाए, तो अगर ये इधर शिफ्ट करेगा तो C H three C double bond C H, ये हो जाएगा नेगेटिव, ये हो जाएगा पॉजिटिव, ठीक है। ये बॉन्ड इधर शिफ्ट करेगा तो, और अगर ये बॉन्ड इधर शिफ्ट कर जाए तो ये हो जाएगा नेगेटिव और ये हो जाएगा पॉजिटिव। दो ऑप्शन है कि नहीं बताओ आप, बताओ ना, दो ऑप्शन है या नहीं है? दो ऑप्शन है ना कि अगर ये बॉन्ड यहां शिफ्ट करता है तो ये नेगेटिव ये पॉजिटिव, और ये बॉन्ड अगर इधर शिफ्ट कर जाए तो ये नेगेटिव ये पॉजिटिव। यहां पे एक्चुअल में दो ऑप्शन है हमारे पास। तो अब हमें ये सोचना है कि इन दोनों में से कौन सा ऑप्शन सही लेके चलेंगे। अगर इसके बारे में सोचें तो जिस कार्बन पे पॉजिटिव है वो दो कार्बन से कनेक्टेड है, ये टू डिग्री कार्ब धनायन है। कौन से डिग्री का कार्ब धनायन है ये? ये टू डिग्री का कार्ब धनायन है। और ये कौन से डिग्री का कार्ब धनायन है? ये वन डिग्री कार्ब धनायन। सही है कि नहीं है भाई? जिस कार्बन पे प्लस है वो दो कार्बन से कनेक्टेड है, टू डिग्री कार्ब धनायन। जिस कार्बन पे प्लस है वो एक डायरेक्टली एक ही कार्बन से कनेक्टेड है ना, तो वन डिग्री कार्ब धनायन। मानते हो? अरे बोलो प्रभु सभी। भाई यहां पे जिस कार्बन पे प्लस है वो कार्बन कितने कार्बन से कनेक्टेड है? एक, दो, डायरेक्टली। और जिस कार्बन पे प्लस है वो डायरेक्टली कितने कार्बन से कनेक्टेड है? केवल एक से। अब आपको कार्ब धनायन का स्थायित्व तो पता है ना, ऑर्गेनिक Chemistry में क्या होता है? तो कार्ब धनायन का स्थायित्व पता है कि भूल गए? थ्री डिग्री कार्ब धनायन सबसे ज्यादा स्थायी, फिर टू डिग्री कार्ब धनायन और सबसे कम वन डिग्री कार्ब धनायन। तो कौन सा वाला कार्ब धनायन ज्यादा स्थायी है? डेफिनेटली ये वाला ज्यादा स्थायी है, है कि नहीं? चलो तो यहां पे कौन सा कार्ब धनायन बनेगा? ये वाला बनेगा, C S three C positive double bond C H negative, ये बनेगा। जल में से क्या निकलता है सबको पता है, H प्लस और OH माइनस। तो OH माइनस जाएगा प्लस पे, यहां जुड़ जाएगा OH।
यहाँ जुड़ जाएगा H, प्लस माइनस खत्म हो जाएंगे। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत, यहां तक कोई दिक्कत? Crystal clear, very good Divyansh. चलो अब क्या होगा ये देखिएगा, टोटोमेरिज्म, एक्स ऑक्सीजन होगा, X single bond Y double bond Z, तो एक्स की जो हाइड्रोजन है वो जेड के पास चली जाएगी, एक्स की जो हाइड्रोजन है वो घूम करके जेड के पास चली जाएगी, और वाई और जेड के बीच में जो डबल बॉन्ड है वो एक्स और वाई के बीच में बन जाएगा। ऐसे लिख लिया करो, X single bond Y double bond Z, इसकी हाइड्रोजन जेड के पास जाएगी और जेड और वाई के बीच में डबल बॉन्ड है वो एक्स और वाई के बीच में बन जाएगा। टोटोमेरिज्म, एक्स के पास जो हाइड्रोजन है वो जेड के पास जाएगी और वाई और जेड के बीच में डबल बॉन्ड है वो एक्स और वाई के बीच में बन जाएगा। चलिए क्या होगा, सी एच थ्री, इनके बीच में बन गया डबल बॉन्ड, और इसके पास दो एच थी, एक एच और आ गई, सी एच थ्री। क्या बन गया इससे, Ketone. सही है सर। एच तो सी के पास भी है बेटा, शुरुआत कहाँ से होगी वो इंपॉर्टेंट है। शुरुआत ऑक्सीजन से होती है, इसको एक्स मानते हैं, इसमें ऑक्सीजन को एक्स लेते हैं, या आप इसको नोट कर लो, ऑक्सीजन को एक्स लेना है, ठीक है, ऐसे दिमाग में रख लो, इसको एक्स लेके चलना है, ऑक्सीजन को एक्स लेके चलना है, ठीक है। बताओ मजा आया? मेरा भी किस किस सही था वैसे ये? हमने एक मिनट का समय दिया आपको ये सवाल करने के लिए। कितने बच्चों का ये सवाल सही था वैसे? प्लीज रेज योर हैंड्स। कितने बच्चों का सवाल सही था ये? कितने बच्चों ने ये सवाल सही किया था?
कितने बच्चों ने ये सवाल सही किया था, गलती नहीं की थी इसको करने में? कितने बच्चों का ये सवाल सही था? गुड यार, काफ़ी बच्चों का सही था, बढ़िया। चलो अब कौन सी हो गई हमारे पास, ये सीख लिया हमने। अब चौथी रिएक्शन सीखते हैं, लास्ट आज के दिन की, फोर्थ एंड लास्ट रिएक्शन सीखते हैं। चलो लेट्स स्टार्ट। अब अपन बनाना सीखते हैं कार्बोक्सिलिक अम्ल द्वारा। तो हेडिंग लगाएं, इसमें सारी रिएक्शंस की ट्रिक बताऊंगा और ट्रिक से ही सारी रिएक्शंस हो जाएंगी, दिमाग लगाना ही नहीं पड़ेगा। बस फॉलो करते जाओ, सुनते जाओ और बनाते जाओ, क्या दिक्कत है। और समझ में थोड़ा कम आए तो वापस वीडियो देख लो पीछे आकर के। Good good good. From language लिखना मैंने आपको सिखाई दिया है पहले फर्स्ट रिएक्शन के अंदर, और रफ्तार Batch में सिखा भी दूंगा, रफ्तार Batch में और सिखा दूंगा कैसे लिखते हैं लैंग्वेज, रफ्तार Batch में और सीख लेंगे, ठीक है। इससे काफ़ी तरीके से बन सकता है। इसमें पहला तरीका आज अपन सीखने जा रहे हैं, शुष्क आसवन। नाम से उतना मतलब नहीं, हमें तो रिएक्शन देखनी है। शुष्क आसवन, इसको इंग्लिश में ड्राई डिस्टिलेशन के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? ड्राई डिस्टिलेशन के नाम से जानते हैं। शुरू करें। मान लो आपने ले लिया HCOOH, ये कार्बोक्सिलिक है, ठीक है। आपने इसकी रिएक्शन कराई कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से, बस यहीं से कहानी शुरू होगी, ध्यान से देखना। जो ट्रिक मैं आपको बताऊंगा उसमें आपको आएगा शुद्ध मजा, शुद्ध मजा आएगा आपको। H C, H C O O H से क्या निकलेगा? H C double O minus और H प्लस। सही कह रहा हूं क्या? ये क्या है? यही तो है S C double bond O O H, यही तो है। यहां से ब्रेक करोगे तो ये माइनस प्लस यही तो मिलेगा, ठीक है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से क्या मिलेगा? कैल्शियम टू प्लस और दो ओ एच माइनस, है ना, ठीक है। तो यहां से अगर मैं दो एच सी ओ ओ लेता हूं तो दो मिलेंगे H C double O minus.
दो मिलेंगे H C double O minus, दो क्या मिलेंगे? H D H C double O minus, और दो मिलेंगे H प्लस। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से एक मिलेगा कैल्शियम टू प्लस और दो मिलेंगे ओ एच माइनस। आपको नहीं लगता दो H प्लस और दो ओ एच माइनस आपस में मिलकर के दो जल के अणु बना सकते हैं? आपको नहीं लगता कि इससे निकलने वाले दो H प्लस और इससे निकलने वाले दो OH माइनस आपस में मिलकर H2O दो बना सकते हैं? और कैल्शियम दो एच सी डबल ओ के साथ जुड़ सकता है क्योंकि कैल्शियम पे पॉजिटिव चार्ज है दो और इस पे है माइनस का वन, तो माइनस का दो प्लस का दो, सिंपल। तो आपको नहीं लगता ये बन जाएगा? और ये जो चीज आपके सामने बनी है ये है कार्बोक्सिलिक अम्ल का कैल्शियम लवण। इसको क्या बोलते हैं? लैंग्वेज लिखने के काम आएगा ना कि जब अपन कार्बोक्सिलिक अम्ल की अभिक्रिया कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से कराते हैं तो कैल्शियम कार्बोक्सिलिक अम्ल का कैल्शियम लवण प्राप्त होता है। ऐसे लैंग्वेज बनाने में हेल्प होगी ना। तो ये क्या चीज है? ये है कार्बोक्सिलिक अम्ल का तो ये है कार्बोक्सिलिक अम्ल का कैल्शियम लवण। क्या है ये? यह है कार्बोक्सिलिक अम्ल का कैल्शियम लवण। ठीक है, अब कुछ नहीं होगा। अब यहां से एक गेम खेला जाएगा, वो गेम आपको खेलना आना चाहिए। आपको कुछ नहीं करना, आपको ऐसे तोड़ना है। कैल्शियम कार्बोनेट बन जाएगा सी ए सी ओ थ्री, और ये और ये कनेक्ट होने से बन जाएगा H C double bond O H, बोले तो एल्डीहाइड। इस पूरे चैप्टर में मैकेनिज्म केवल एल्डोल और क्रॉस एल्डोल जैसी अभिक्रियाओं में देखने को मिलेगा, उसके अलावा मैकेनिज्म है ही नहीं साहब। ये पूरा का पूरा ट्रिक पे ही बेस है। सर आपने पहले वाले चैप्टर के रिएक्शन मैप नहीं बनवाए। बेटा मैंने पिछली चैप्टर में जितनी भी क्लासेस ली हैं हर क्लास के एंड में आपको हर क्लास का रिएक्शन मैप बनवाया है। तो हम रिएक्शन मैप साथ साथ ही बनाते हुए चल रहे थे, इसलिए एंड में बनाने की जरूरत नहीं पड़ी। चलो बताओ कर लोगे क्या? ट्रिक थी सिंपल सी, बस कनेक्ट किया और एल्डीहाइड निकाल दिया। इस प्रकार आपका एल्डीहाइड जो है बन सकता है।
अब आपको मैं एक सवाल दूं इस पर बेस, अगर ये सवाल आप कर जाते हैं तो मतलब आपके ट्रिक समझ में आ गई, नहीं कर पाएंगे तो मैं जब बताऊंगा तो ट्रिक समझ में आ जाएगी। चलो, तो इसी रिएक्शन पे बेस एक सवाल दे रहा हूं करना। आप पूछते रहते हो ना बोर्ड में सवाल कैसे आएगा, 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 पूछते हो ना बहुत ज्यादा। चलो, C H three C O H ने अभिक्रिया करी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से, पानी बाहर निकला और एक यौगिक बना ए। हाँ, एक और चीज, ये अपने आप नहीं होता है, यहां इसको गर्म करना पड़ता है और शुष्क आसवन कहते हैं इसी को, तब बनता है। ठीक है, तो इसके बाद जो बना उसका शुष्क आसवन किया गया, उसे गर्म किया गया, तो बी और सी बना। आपको बताना है ए क्या है, बी क्या है और सी क्या है। एक चीज और बता दूं, सी में कैल्शियम का अंश है। ये क्वेश्चन आपको लिख के दिया है। अब आपसे बोल रहा है ए बी सी बताइए, करिए क्वेश्चन सॉल्व, करिए क्वेश्चन सॉल्व जल्दी, देखते हैं किसका सही होता है।
कर लिया? करें? चलो लेट्स सी। इससे दो चीजें निकल के आएंगी, C S three C double negative और एच प्लस, ये दो ले लेना आप, वैसे बैलेंस करने की जरूरत नहीं होती ऑर्गेनिक में। C S three C double negative और एच प्लस, इससे एक ही चीज़ निकल के आएगी, कैल्शियम टू प्लस और ओ एच माइनस, कितने? दो। यहाँ तो बन गया पानी, ठीक है। अब क्या बना, C S three C double O minus और दूसरा वाला C S three C double O minus भी किससे जुड़ेगा, कैल्शियम से। यही सिखाया था भाई, जो सिखाया उसको अप्लाई कर दो, बात खत्म। तो जो सिखाया उसको अप्लाई तो करना है, दैट्स इट। चलिए हाँ, अब जब गर्म करोगे, जब आप इसका शुष्क आसवन करोगे तो कैल्शियम कार्बोनेट बाहर निकलेगा ऐसे। क्या बाहर निकलेगा? Calcium carbonate. क्या बचा? सी एच थ्री कनेक्ट हो जाएगा इस कार्बन से, है ना, सी एच थ्री, ये सी एच थ्री इस कार्बन से कनेक्ट हो गया जिस कार्बन के पास ऑक्सीजन है, और एक सी एच थ्री है पड़ोस में, ये लो साहब। और किसी को कनेक्शन में दिक्कत आ रही हो तो इसको ऐसे बता देता हूं, ये ऐसे दिखता है, C H three C double bond O O, ये ऐसा दिखता है, एग्जैक्ट ये ऐसा दिखता है। तो ये आपका सी ए सी ओ थ्री बाहर निकल गया, सॉरी C A C O three, हाँ सही तो था, ये पूरा बाहर निकल गया। तो ये सी एच थ्री किससे कनेक्ट होगा, इस कार्बन से होगा ना, ऐसे वही कनेक्ट कर दिया, खत्म। तो ये बन गया गाइज आपका Ketone, दैट्स इट, हो गया खत्म। चलो ओके, तो ये सारी रिएक्शंस आपने आज करी। अब मुझे बताओ, क्या इन रिएक्शंस में आपको ऐसा बिल्कुल भी फील हुआ कि आप किसी भयानक से चैप्टर को पढ़ रहे हो?
या इन रिएक्शंस को पढ़ते वक्त आपको ऐसा लगा कि नहीं यार मेरे से तो नहीं हो पाएंगी? भाई बोर्ड के हिसाब से देखा जाए तो Aldehyde Ketone कार्बोक्सिलिक तो दुनिया का सबसे आसान चैप्टर्स में से एक है। सच में दुनिया के सबसे आसान चैप्टर्स में से एक है। कब? जब फर्स्ट और सेकंड चैप्टर में अच्छी खासी मेहनत आपने कर रखी हो, तब तब आसान है, है ना। तो कमेंट करके बताना आपको कैसा लगा। और आज फिजिक्स की क्लास होनी है आपकी, बट मुझे थोड़ा सा कुछ लग रहा है कि शायद मैं नहीं ले पाऊंगा फिजिक्स की क्लास, कुछ रीज़न है। तो अगर आज फिजिक्स की क्लास नहीं होती, वैसे आज अगर क्लास होती तो चैप्टर खत्म हो जाएगा, और अगर मैं आज क्लास नहीं ले पाया तो आपका चैप्टर कल खत्म हो जाएगा। चैप्टर को तो खत्म होना ही है, और उसके बाद केवल एक चैप्टर आपका फिजिक्स के सिलेबस का बचेगा, सेमीकंडक्टर, जो अपन नेक्स्ट वीक में कर लेंगे। तो मोटे मोटे तौर पर ये मान के चलें कि नेक्स्ट वीक में आपकी दोनों का सिलेबस वाइंड अप हो रहा है, Chemistry का भी और फिजिक्स का भी, ठीक है। अब एक चीज और है, संडे को टेस्ट रखना था मुझे, बट मैं संडे को आपकी थोड़ी सी क्लास रख रहा हूँ, है ना, क्योंकि इस चैप्टर के लिए एक स्पेशल क्लास रख रहे हैं अपन। तो संडे को आपकी क्लास रहेगी जिसमें Aldehyde Ketone कार्बोक्सिलिक का मैक्सिमम पोर्शन अपन कवर कर लेंगे, ठीक है। तो संडे को आपको उस क्लास में आना पड़ेगा, संडे को आपकी छुट्टी नहीं हो पाएगी इस बार। एक तो सुबह आपका जेई NEET लेवल का टेस्ट है और फिर आपकी क्लास भी होगी बेटा, ठीक है। समझ आ गया? क्लियर? तो जाओ फिर, अभी तो आप जाके बायो पढ़ लो, और फिजिक्स का हो सकता है आज नहीं हो, चैप्टर खत्म करना है कल कर लेंगे, ठीक है। चलो बाय बाय। कमेंट जरूर करना कैसा लगा।